Hello hello friends, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, चकाचक होंगे। मेरा भी बढ़िया चकाचक चल रहा है। तो चलिए नए सुबह के साथ नए दिन की शुरुआत हो गई। सुबह सुबह यह बारिश का मौसम, लेकिन बारिश हो नहीं रही है। आकाश में बादल छाए हुए हैं, पक्षियों की चहचहाहट बड़ा मन को खुश कर देता है। और ये खुश मन, ज़रा सा भी कहीं से कोई डिस्टरबेंस नहीं, तो ऐसे में बड़ा अच्छा लगता है। तो चलिए बिना कोई डिस्टरबेंस का आज का काम शुरू करते हैं। सुबह सुबह का सबसे पहला काम होता है झाड़ू लगाना। तो बस यह सबसे पहले तो झाड़ू लगा लेते हैं, बासीपन घर का दूर करना है भाई, तो झाड़ू लगाना, पोछा लगाना और क्या होता है सुबह सुबह का यही काम होता है। लेकिन डेली डेली तो झाड़ू पोछा नहीं दिखा सकते, तो झाड़ू तो थोड़ा बहुत लग गया था और इस रूम में आए थे लगाने, तो बस याद आ गया कि ये वाला बेडशीट हम शाम को बस ऐसे ही बेड पे डाल के चले गए थे, टाइम नहीं था, शाम को दिया बाती का टाइम हो गया था, बस बेड पे ऐसे ही डाले और चले गए। फिर ध्यान से उतर गया, फिर फिर वही हो गया कि खाना वाना में लग लगो, फिर सो जाओ, फिर खाना वाना खा के बस वही हो गया था। तो बस सोचे कि अभी दिख गया तो इसको पहले सेट कर लेते हैं, उसके बाद ही फिर यहाँ का आगे का काम करेंगे। और हाँ, इसके पहले ना दूसरे वीडियो में ना एक फ्रेंड ने पूछा था कि सुबह का मॉर्निंग का कितने बजे से साफ़ सफाई करनी चाहिए। तो वैसे तो साढ़े तीन बजे से अगर आप उठते हो तो कर लेने शुरू हो जाता है झाड़ू लगाना, साफ़ सफाई करना। और नहीं तो फिर वैसे तो साढ़े तीन बजे कभी उठते नहीं है, लेकिन हाँ वैसा ज़रूरत रहता है। जिस दिन हम किचन क्लीन कर रहे थे उस दिन तो खैर उठे थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा काम था उस दिन मेरे पास, इसीलिए। और ऐसे तो हम अंधेरे में उठ ही जाते हैं, चार बजे तक तो पूरा अंधेरा ही रहता है। तो लेकिन आज मेरा <laughs> साढ़े चार हो गया टाइम, आप लोग को दिखाए ही, क्योंकि ना अभी थोड़ा सा आलस हो जा रहा है उठने में, पता नहीं क्यों हो रहा है, जबकि हम रात में बहुत जल्दी सो जाते हैं। बहुत से लोगों का है ना कि रात में बहुत ज़्यादा काम निपटा लेते हैं सोने से पहले, लेकिन मेरे से नहीं होता, पता नहीं मेरे अंदर ना ऐसा ही आदत है, ऐसा आदत मेरा बन चुका है कि हम रात में बिल्कुल भी ज़्यादा रात तक काम नहीं कर पाते। जो काम हुआ सो हुआ, बस वही किचन का समेटना और वो काम करना। उसके बाद से फिर मेरा नींद इतना कस के आने लगता है कि फिर हम टिक ही नहीं सकते, फिर तो हमको सोना ही सोना है। <laughs> तो बस वही होता है, दिन में चाहे जितना काम कर लो, चाहे सुबह में जितना जल्दी उठ के काम कर लो, ये हो जाएगा, लेकिन रात का काम मेरे से नहीं होता है कि बहुत ज़्यादा रात तक जगो और <laughs> काम कर लो।
तो बस ये हो जाता है। और आज ना ये देखिए, ये जो कपड़ा है ना, तीन दिन का कपड़ा है निमी का पापा का, जमा करके रखे हैं, वो धोते नहीं है खुद से, उनसे कुछ काम नहीं होता, ना तो किचन का कुछ काम और ना ही बाहर का कुछ काम। तो ये कपड़ा तीन दिन का जमा है, नहीं थे तो बस जमा करके रखे थे। उसके बाद अब इसको धोना है। और आज ये सोफ़ा का कवर भी चेंज करना था, काफ़ी दिन हो गए थे और बहुत ज़्यादा गंदा भी हो गया था। तो बस ये, और इतना ज़्यादा ये जो बरसात वाली गर्मी है ना, चिपचिपी वाली गर्मी है, बिल्कुल भी सूखा सूखा नहीं लग रहा, इतना ज़्यादा चिपचिपा लग रहा है ना कि इसमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है। और कपड़े तो इतने ज़्यादा गंदे होते हैं कि एक कपड़ा आज पहनो तो बिना उसको फिर साफ़ किए नहीं पहन सकते, ऐसा हो जाता है, इतना ज़्यादा गर्मी। और जिसको पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है उसका तो खैर हालत ही ख़राब हो जाता है, बस वही हाल मेरा चलता है। तो बस यहाँ सोफ़ा कवर चेंज किए हैं। उसके बाद आज का तो काम इतना ज़्यादा है कि अगर सुबह उठ के ना करो तो शायद मेरा काम नहीं निपटेगा, पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि मेरा ना एक्स्ट्रा काम भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। डेली हो, डेली ही कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा हो ही जाता है। घर है तो घर का काम ख़त्म नहीं होता, कम नहीं होता, जितना करो उतना ज़्यादा काम दिखता है, निकल जाता है, पता नहीं कहाँ से निकलते जाता है, किस गुफा से निकलता है इतना काम, समझ में भी नहीं आता। और ये वाला जो था ना अटैची, इसको बिना धोए रख नहीं सकते थे, क्योंकि ये जब ऐसे खुद की पर्सनल गाड़ी से आना जाना होता है तो फिर इसको धोने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन जब ट्रेन से आना जाना करते हैं तो फिर बिना धोए इसको रखा नहीं जाता, रख नहीं सकते, मन ही नहीं मानता ना, अपने आप में ही मन नहीं मानता, इसीलिए बस इसको पहले धो लेते हैं। और मौसम तो ऐसा लग रहा है ना जैसे कि आज धूप निकलेगा, वैसे तो डेली ही इधर बारिश हो ही जाती है, कभी सुबह कभी शाम, इसीलिए हम खाना लकड़ियों पे नहीं बना पा रहे हैं। लकड़ियाँ भींगी हुई है, जो भींगी है ना फिर वो सूखने का नाम ही नहीं ले रही है, और हम अंदर किए भी नहीं थे इस बार लकड़ी, जिसके कारण नहीं हो पा रहा। तो बस वो तो धो दिए थे, उसके बाद अब लगा लेते हैं फटाफट से पोछा। और ये बरसात में जब घर में पोछा लगाते हैं ना तो मॉप से भी नहीं लगा पा रहे हैं, मॉप से लगाते हैं तो वो सूखता ही नहीं है, और सूखने के बाद अजीब सा दाग हो जा रहा है फर्श पे, ऐसा लग रहा है, पता नहीं सभी को हो रहा, सभी का हो रहा है क्या, आप लोग बताइएगा ज़रूर। मेरा हो जा रहा है फर्श पे दाग दाग जैसा, वो पानी सूख नहीं पा रहा ना बरसात के कारण, इसीलिए शायद। तो बहुत सूखा सूखा कपड़ा से बहुत ज़्यादा निचोड़ निचोड़ के उसको लगाना पड़ रहा हाथ से ही, नहीं तो फिर और जब तक पोछा नहीं लगाते हैं तब तक आदत जो हो गया है, वो हम लोग कहते हैं ना कि अपनी आदत से भी आलाचार है, बस वही वाला बात है। जब तक एक बार पूरे घर में हाथ ना घुमा दो तब तक फिर मन ही नहीं लगता, मन मानता ही नहीं है। तो बस यहाँ पे भी हो गया था थोड़ा बहुत करके इसी तरह झुक झुक के। और खैर हाथ से पोछा लगाने में मेरा कुछ नहीं होता, हम किसी भी तरह लगा लेते हैं, कंफर्टेबल रहते हैं, लेकिन फिर भी ना वो टाइम लगता है थोड़ा सा ज़्यादा। मॉप से लगाने के बाद थोड़ा टाइम बचता है, इसमें थोड़ा ज़्यादा लग जाता है टाइम, लेकिन क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। तो फिर मेरा ये हो जाता है कि हम सुबह उठते हैं इतनी जल्दी तो फिर मेरा हो जाता है मैनेज थोड़ा बहुत इधर उधर आगे पीछे करके। तो फिर आप लोग से मिलते हैं। अब चलिए स्नान करने के बाद, स्नान हो गया, पूजा पाठ हो गया, उसके बाद अब आ रहे हैं सीधे रसोई में। आज बनाने जा रहे हैं कुछ ऐसा नाश्ता जो कि बच्चों को तो पसंद आएगा ही, साथ ही साथ बड़ों को भी मतलब पसंद आएगा, बड़े भी खा सकते हैं। और बच्चों का तो लंच बॉक्स में अगर इसको बना के दीजिए, एक ही नाश्ता अगर बना के देते हैं ना बच्चों को तो वो हो जाता है बोर थोड़ा सा होने लगते हैं। तो ये वाला बना के दीजिए, बहुत अच्छा है और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो इसको हम बनाने जा रहे हैं गुड़ से। तो पानी थोड़ा सा गर्म किया, उसके बाद गुड़ का एक ढेला डाल दिए। और उधर ग्लास में देखिए लाए थे ना, दूध लाए थे और पानी लाए थे और कटोरी में ले लिए थे सूजी एक कटोरी। उसके बाद निकाल लेते हैं यहाँ से गेहूँ का आटा जिससे रोटी बनाते हैं। तो आज रोटी कैंसिल कर रहे हैं नाश्ते में, आज यही चलेगा हम लोगों का भी। और आप लोग भी देख लीजिए कि कैसे बनाते हैं, बहुत अच्छा लगता है, कभी-कभी बना के खा लेते हैं जब मीठा हल्का फुल्का खाने का मन करता है तो। और गुड़ से बना रहे हैं तो ये हेल्दी है ही। तो बस यहाँ पे आटा ले लिए, थोड़ा सा सूजी ले लिए, ऐसा कोई मेजरमेंट नहीं है, अपना कोई अंदाज़ा है, दो आदमी का बना रहे हैं तो बस उसी अंदाज़े से। गुड़ का कोई चाशनी नहीं बनाया, बस गुड़ मेल्ट हो गया पानी में, बस उसको हम बंद कर दिए थे। ये ठंडा हो गया, थोड़ा सा इसमें डाले थे सौंफ। ये हम इसमें अगर सौंफ नहीं डालते हैं तो ये वाला छोटी वाली इलायची भी कूट के डालिए, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। लेकिन हम सौंफ डाले हैं, इलायची का फ्लेवर नहीं बना रहे हैं। और थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के ही इसको ऐसे करके मैस पूरा अच्छे से मिला लेंगे। पूरा मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा डाले हैं रिफाइन तेल। उसके बाद इसको फिर अच्छे से एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे ताकि ये थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाए। वैसे बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा फ्लफ़ी हो जाता है तो इसका अच्छा बनता है। पैन केक बनाने जा रहे हैं। पैन थोड़ा सा गर्म होगा उसके बाद ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। अगर घी में बनाना चाह रहे हैं तो घी में बनाइए, नहीं तो फिर थोड़ा पूरा हल्का फुल्का इसमें बटर भी लगा सकते हैं। बटर से भी अच्छा बनता है, इसका टेस्ट अच्छा आता है। वैसे तो हम घी ही यूज़ करते हैं ज़्यादा, मेरे पास अभी बटर है नहीं। बच्चे रहते थे तो हम रेगुलर रखते थे, लेकिन अभी नहीं है तो उतना ज़रूरत महसूस नहीं होता तो रखते नहीं हैं।
एक बार का डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स में बस थोड़ा सा काजू हम काटे हैं पतला पतला सा, उसके बाद हम पतला पतला सा थोड़ा सा गड़ी काट ले रहे हैं। ये गड़ी है, नारियल नहीं है। उसके बाद इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा डाल देना, थोड़ा देखने में अट्रैक्टिव लगेगा तो बच्चों को भी अच्छा लगेगा। यहाँ बच्चे के लंच बॉक्स के लिए हम बोले हैं तो लंच बॉक्स में तो खैर जितना अट्रैक्टिव इसको बना सकते हैं उतना ही अच्छा लगेगा, पसंद आएगा उन लोगों को। खैर यहाँ पे तो हम लंच बॉक्स में नहीं डालेंगे, खुद ही खाएंगे, लेकिन आप लोग अगर बच्चे छोटे हैं स्कूल जा रहे हैं तो आप लोग दे सकते हो। मेरे बच्चे तो अभी स्कूल नहीं जा रहे, स्कूल जा रहे हैं लेकिन यहाँ नहीं है, पास में नहीं है, तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। बस उसके बाद हम ना तवा में भी बनाना शुरू कर दिए थे क्योंकि जल्दी बनाना था, थोड़ा जल्दी जल्दी हो जाएगा। एक ही में बनाने से थोड़ा छोटा छोटा साइज़ बनाना है और थोड़ा सा लो फ्लेम पे इसको सेकना है तो थोड़ा दिल <laughs> लेट होगा, इसीलिए हम दो चढ़ा दिए थे कि जल्दी हो जाएगा। ढकने के बाद थोड़ा जल्दी जल्दी ये हो रहा था तो बस जल्दी जल्दी हम बना रहे थे। यहाँ से हटने का मतलब कि मौका नहीं मिल रहा था कि यहाँ पे से हट से हट सके। नीचे से ना हो जाने के बाद ना ये अपने आप से छोड़ देता है नीचे, तो फिर इसको पलटने में ज़्यादा टाइम नहीं, मतलब मेहनत नहीं करना पड़ता। लेकिन जब तक ये नीचे नहीं होता है एक तरफ तो फिर ये पलट पलटाता नहीं है। नॉन स्टिक में बनाए तो वह अच्छा बनता है। वैसे तो हम ये वाला तवा पे भी बना रहे थे, रोटी वाला तवा पे, उस पर भी अच्छा ही बन रहा था, ज़्यादा मेहनत नहीं लग रहा था। तो बस ये मेरा बन गया था। आज का नाश्ता में यही रहेगा। और इसके साथ वैसे तो ऐसे ही खाइए, अगर मिल्क पाउडर है इसमें तो मिल्क पाउडर डाल दीजिए, मिल्क पाउडर नहीं था तो हम दूध से इसको फेंटे हैं, आप लोग देखें। उसके साथ बाद इसके साथ खाने के लिए हम बनाए थे सूखी सब्ज़ी आलू और मूली की। वैसे रसदार सब्ज़ी हम नहीं बनाए थे। तो बस <laughs> आज का नाश्ता यही है, आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो पहले चलिए नाश्ता करते हैं, उसके बाद फिर और भी काम है बहुत ज़्यादा। तो और जो काम के बारे में बोले थे ना वही है ये वाला काम, और वाला एक्स्ट्रा और भी ज़्यादा। तो थोड़ा सा टाइम बचता है, तो आप लोग को पता ही है कि मेरा बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। तो यहाँ पे हम लेके बैठ गए थे ब्लाउज का कटिंग करने के लिए। और ब्लाउज जब कट जाता है ना, वैसे तो मेरा होता नहीं है कि आज हम इसका कटिंग किए हैं तो आज ही इसको हम सिल के पूरा कर लें, ऐसा नहीं हो पाता मेरे से, क्योंकि उसके बाद ये कटिंग करके रखेंगे, फिर हम लंच बनाने में लग जाएंगे, फिर लंच खाओ, बर्तन धो, इसमें हो जाता है टाइम। तो लेकिन हाँ, एक बात है कि आज अगर काट लिए तो कल चाहे परसों तक ये पूरा हो जाएगा कंप्लीट। इसकी साड़ी हम एक दो बार पहन लिए हैं, लेकिन ब्लाउज इसका रेडी नहीं कर पाए, तो आज सोचे थोड़ा टाइम मिला है तो चलो कट करके रख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यही सब काम हो जाता है एक्स्ट्रा, अगर अंधेरे में ना उठो ना सुबह सुबह तो नहीं हो पाता। तो चलिए इसी के साथ अब टाटा बाय बाय कहने का भी टाइम हो गया। फिर आप सबसे कल मिलते हैं अच्छे से वीडियो में। अगर ये ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा तो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाएंगे, अगर नहीं रेडी हुआ तो फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। तो फिर आपसे कल मिलते।